जय श्री कृष्ण सभी को, welcome to our YouTube channel commerce classes. मैं हूं आपकी अपनी प्रियंका मिश्रा। कैसे हैं आप सब? मैं भी सभी बेस्ट होंगे और सभी की प्रिपरेशन बहुत ही अच्छी चल रही होगी। हम ugc net का unit number ten higher education कर रहे हैं, जिनमें से हमारे दो चैप्टर कंप्लीट हो चुके हैं। एक तो एंसाइंट एजुकेशन के बारे में हो चुका, नेक्स्ट जो हमारा है प्री इंडिपेंडेंस और पोस्ट इंडिपेंडेंस एजुकेशन के बारे में पूरा हो चुका है। ठीक है, तो I think आपको बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा और आप हमारे प्रीवियस लेक्चर जरूर देखिए, क्योंकि एग्जाम में उसमें से क्वेश्चन आना कंफर्म है, दो क्वेश्चन। ठीक है, आज का हमारा चैप्टर जो है वो ओरिएंटल जो इंस्टीट्यूट हमारे रहे हैं एजुकेशन से रिगार्डिंग, या फिर ट्रेडिशनल कोर्स जो हमारे हैं और जो अभी मॉडर्न करंट टाइम में चल रहे हैं, उनके बारे में हम बात करेंगे हमारे इस लेक्चर के अंदर। और I think आज थर्ड चैप्टर भी हमारा कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, तो हम स्टार्ट करते हैं। फर्स्टली ओरिएंटल स्टडी क्या है? ओरिएंटल स्टडी में ये होता है कि जब पुराने टाइम में, यानी कि हमारे इंडिपेंडेंस से पहले हमारी ओरिएंटल स्टडी थी, इसके अंदर हम लोग मतलब कुछ स्किल सीखते थे, मतलब ऐतिहासिक चीजों को सीखा जाता था। और आज भी ओरिएंटल स्टडी के इंस्टीट्यूट्स जो है ना, उसमें हमारी पुरानी चीजों को, हिस्ट्री चीजों को संभाल कर रखा जाता है। बहुत सारी बुक्स इन इंस्टीट्यूट में मिल जाएंगी पढ़ने के लिए आपको, और हमारे इतिहास से संबंधित हर चीज हम सीख सकते हैं ओरिएंटल स्टडी के अंदर। तो देखिए, इसको देखते हैं क्या oriental studies, field of study embrace Near Eastern and Far Eastern society. जब हमारे यहाँ पे ईस्टर्न सोसाइटी यानी कि अंग्रेज लोग आए थे, उस टाइम पर वो सोसाइटी कैसी थी, उनका रहन सहन कैसा था, खान पान कैसा था, उनका बिहेव हमारे साथ कैसा था, उसके बारे में इन इंस्टीट्यूट में बुक्स बुक्स के अंदर बताया गया है। एंड कल्चर लैंग्वेज, वहाँ की कल्चरल लैंग्वेज क्या थी, लोग किस तरीके से रह रहे थे, पीपल हिस्ट्री एंड आर्कोलॉजी, ठीक है, उन लोगों की हिस्ट्री के बारे में बताया जाता है। और आर्कोलॉजी मतलब अगर हम ओरिएंटल स्टडीज करना चाहते हैं और ओरिएंटल इंस्टीट्यूट्स के अंदर जाते हैं तो हमें हमारा इतिहास ज्यादा अच्छे से जानने को मिलता है। ठीक है, कुछ ओरिएंटल रिसर्च इंस्टीट्यूट है इंडिया के, वो हमने बता रखे हैं, जिनमें से Asiatic Society, Bhandarkar Oriental Research Institute, Ganganath Jha, Kendriya Sanskrit Vishwavidyalaya, Madras Sanskrit College, इनके बारे में बताया। इसके अलावा और भी बहुत सारे संस्कृत मतलब ओरिएंटल इंस्टीट्यूट्स हैं जहाँ पर हमें हमारे ऐतिहासिक चीजों को सीखने को मिलता है, तो उसके बारे में अब हम डिटेल से पढ़ेंगे। ठीक है, फर्स्ट ओरिएंटल स्टडी क्या होता है? ये एक एशियन स्टडी है जिसमें हमारे हमको ट्रेडिशन के बारे में सिखाया जाता है। Tradition study of Europe focus on displaying Islamic study, tradition China is often called Sinology, और Israel and Jew study is Israel Jews study. अगर हम लोग इनकी बात करें तो पुराने टाइम में हमारे यहाँ कौन, मुगलों का शासन रहा है, उससे उसके बाद अंग्रेजों का शासन रहा है। ठीक है, तो अगर हम इतिहास के अंदर जाएंगे तो हमें यही पढ़ने को मिलेगा, यानी कि इस्लामिक स्टडी के बारे में मिलेगा या फिर आशियान और यूरोपियन स्टडी के बारे में मिलेगा। अगर हम जेविस लोगों के बारे में पढ़ना चाहेंगे तो जैसे रिलेटेड बुक्स हमको मिल सकती हैं ओरिएंटल स्टडी के अंदर। ठीक है, और उनका मतलब रहन सहन, उन्हीं की हिस्ट्री के बारे में टोटल हमको पता लगेगा, वो किस तरीके से रहते थे, उनका बिहेव लोगों के साथ कैसा था, उनकी लैंग्वेजेस कैसे, उनका फेस कलर कैसा था, एवरीथिंग, ठीक है। तो यहाँ पर हमको मिल सकता है। नेक्स्ट, ओरिएंटल रिसर्च इंस्टीट्यूट में क्या होता है? Oriental research institute are specially devoted to Indological study. मतलब ओरिएंटल रिसर्च इंस्टीट्यूट जो है वो स्पेशली इसीलिए बनाए गए हैं जो हम पुरानी स्टडी को कर सकें, जिसमें cultural in all its aspect, जिसमें कल्चर को भी शामिल किया जाता है। यहाँ पर क्या होता है, there are publish notes with translation. यहाँ पर हमको पब्लिश नोट्स मिल सकते हैं उनके ट्रांसलेशन के साथ में। And where not then they do manuscript. और जहां पर मान लो नोट्स नहीं बनाए गए थे वहां पर मनुस्क्रिप्ट बना दी गई थी या फिर खुदाई करके काफी सारी चीजों को लिख दिया गया। जैसे हम लोग मोहनजोदड़ो के बारे में जानते हैं, वहां पर हमें काफी कुछ खुदाई के दौरान मिला था। इसी तरीके से बहुत सारी जगह पर मनुस्क्रिप्ट वगैरह मिल जाती हैं अगर प्रिंटिंग या पब्लिश नोट्स वगैरह नहीं मिल पाते तो, इतिहास से जुड़े हुए, ठीक है। तो जब भी हम मतलब इतिहास यानी कि हिस्ट्री के बारे में बात करेंगे तो ओरिएंटल स्टडी की बात करते हैं। अब हम चलते हैं इनके कौन कौन से कॉलेजेस हैं इनकी तरफ। फर्स्ट है हमारा अद्यार लाइब्रेरी। अद्यार लाइब्रेरी क्या है, ये कहाँ है? अद्यार लाइब्रेरी चेन्नई में है और एडी एटीन एटी टू से स्टार्ट हुई थी। अद्यार लाइब्रेरी कहाँ है? चेन्नई में स्टार्ट हुई थी एडी एटीन एटी टू, ठीक है। एडी क्या होता है? एनो डोमिनी, यानी कि after the birth of Ishu, जब ईशु का बर्थ हुआ था उसके बाद में, यानी कि उसके बाद में जो ईयर एटीन एटी टू आया, वहां पर चेन्नई के अंदर अद्यार लाइब्रेरी को शुरू किया गया। इस लाइब्रेरी के अंदर क्या था? एक लाख पचहत्तर हजार प्रिंटेड बुक्स थी और अठारह हजार छह सौ मनुस्क्रिप्ट थी। मनुस्क्रिप्ट यानी कि हस्तलिखित लेख अठारह हजार छह सौ थे और एक लाख छिहत्तर हजार बुक्स थी वहां पर। एक लाख पचहत्तर हजार प्रिंटेड बुक्स थी। किससे रिलेटेड? मतलब उन लोगों से रिलेटेड जो वहां पर रहते थे। कौन सी लाइब्रेरी में? हमारी है अद्यार लाइब्रेरी जो कि चेन्नई के अंदर है। इसमें different religious and philosophy of language like Chinese, Japanese, Tibetan, Latin, a part of Sanskrit and English. मतलब संस्कृत और इंग्लिश के अलावा इन लैंग्वेजेस के भी लेख वहां पर मिल जाते हैं। कौन कौन सी? चाइना, जापानीज, तिब्बतिन वगैरह, ठीक है। और इसके जो हमारे एक सौ आठ उपनिषद हैं उनके सीरीज को भी पब्लिश किया गया। और किसकी कमेंट्री पे किया गया? उपनिषद ब्रह्म योगेंद्र की। ओके, उसके बाद हमारा है Asiatic Society. Asiatic Asiatic Society को किसने स्टार्ट किया? सर विलियम जोन्स ने। सर विलियम जोन्स ने स्टार्ट किया सत्रह सौ चौरानवे के अंदर। एस्थेटिक सोसाइटी को सर विलियम जोन्स ने सत्रह सौ चौरानवे में स्टार्ट किया है। इसमें क्या था, कुछ कमेटीज बनाई गई थी जिसमें जो पुराने डॉक्यूमेंट्स वगैरह थे या हमारे कल्चर को बचाने की कोशिश की गई थी। तो इसमें क्या हुआ, तो to provide the mean of preserving the numerous tract and essay which otherwise would be lost to the public, जो पब्लिक सोसाइटी के अंदर लॉस्ट हो गए थे तो उन एसेज उन डॉक्यूमेंट्स को बचाने की कोशिश की गई थी ताकि वो फ्यूचर में काम आ सके हमारी एस्थेटिक सोसाइटी के अंदर। He was an Orientalist of repute and hence was elected its first president John Gilchrist. मतलब इस पर्सन को जो सर विलियम जोन्स थे इनको फर्स्ट प्रेसिडेंट बनाया गया था। Henry Colebrooke were some of other distinguished Orientalist, और उसके अलावा कुछ और उसके अलावा कुछ और हमारे ओरिएंटलिस्ट हैं जिनका नाम यहाँ पर आता है। Who served the society as secretary president, जिनको वहां पर सेक्रेटरीट या प्रेसिडेंट बनाया गया था। तो यानी कि जो उस एरिया के प्रेसिडेंट रहे हैं, सेक्रेटरीट रहे हैं, मतलब वही लोग तो जानते हैं ना वहाँ की हिस्ट्री के बारे में। तो उन लोगों ने जो वहाँ के डॉक्यूमेंट्स है हिस्ट्री रिलेटेड उनको बचाने की कोशिश की थी ताकि ये फ्यूचर में काम आ सके, लोग हमारी हिस्ट्री के बारे में फ्यूचर में जान सकें। ओके, उसके बाद हमारा नेक्स्ट आता है भंडारकर ओरिएंटल रिसर्च इंस्टीट्यूट। सबसे बड़ी बात क्या है, ये रिसर्च के रिगार्डिंग काम करते हैं कि मतलब जो हमारे रिसर्चिस्ट होते हैं तो वो हर बार नई चीजें खोज के लाते हैं पुरानी चीजों को देख करके, मतलब पास्ट में से ही तो हम फ्यूचर की चीजें निकालते हैं, पास्ट की चीजों से ही हम लोग हम कुछ ना कुछ फ्यूचर के रिगार्डिंग सीखते हैं। तो भंडारकर ओरिएंटल रिसर्च इंस्टीट्यूट है, इसमें भी हिस्ट्री से रिलेटेड काफी चीजें मिल जाती हैं जहां पर रिसर्चर जाते हैं, रिसर्च करते हैं और नई चीजों को निकालते हैं। ओके, तो इसका देखते हैं कब हुआ था। इसकी स्टार्टिंग की थी एडी नाइनटीन सेवनटीन में, एडी नाइनटीन सेवनटीन में पुणे में स्टार्ट हुआ था ये, पुणे में, ठीक है। क्या स्टार्ट हुआ था? Bhandarkar Oriental Research Institute A D nineteen seventeen Pune में स्टार्ट हुआ था। और ये इसकी शुरुआत किसने की थी? आरजी भंडारकर ने। आरजी भंडारकर ने इसकी जो है शुरुआत की थी। और उस टाइम पर यहाँ पर जो बुक्स थी ना, टोटल बीस हजार बुक्स थी जो कि संस्कृत लैंग्वेज से रिलेटेड थी, ठीक है। कलेक्शन था इसके अंदर आरजी भंडारकर के अंदर बीस हजार संस्कृत से रिलेटेड बुक्स का। उस टाइम पर जो भी इश्यूज वगैरह होते थे उनके रिगार्डिंग मीटिंग की जाती थी, ठीक है। और एवरी टू ईयर के अंदर मीटिंग होती थी जो आरजी भंडारकर इंस्टीट्यूट था इसमें कि हमारे यहाँ पर क्या क्या इश्यूज हैं लैंग्वेज रिलेटेड या किसी भी चीज से रिलेटेड, ठीक है। तो उनके रिगार्डिंग जो मीटिंग थी इस यूनिवर्सिटी की वो एवरी हर दो साल में की जाती थी। उसके अलावा बीस हजार बुक्स इस वाले इंस्टीट्यूट के अंदर थी जो कि सिर्फ संस्कृत से रिलेटेड थी, कोई और लैंग्वेज से नहीं थी, ओनली अबाउट संस्कृत, ठीक है। और उसके बाद हमारा है गंगानाथ झा केंद्रीय संस्कृत विश्वविद्यालय विद्यापीठ जो है, गंगानाथ झा केंद्रीय संस्कृत विद्यापीठ ये नाइनटीन थर्टी फोर में, इसको नाइनटीन थर्टी फोर में बनाया गया था इलाहाबाद में। कहाँ? इलाहाबाद में बनाया गया था। किसको? गंगानाथ झा केंद्रीय संस्कृत विद्यापीठ को। गवर्नमेंट ने इसको लिया है नाइनटीन फोर्टी फाइव में, और गवर्नमेंट ने इसको अपने अंडरटेकिंग में ले लिया नाइनटीन फोर्टी फाइव के अंदर। और इसके अंदर जो पीएचडी स्कॉलर्स हैं या लैंग्वेज की स्टडी करना चाहते हैं वो लोग चाहते हैं। फिर आता है कुप्पुस्वामी शास्त्री रिसर्च इंस्टीट्यूट, इसकी भी जो ऑर्गेनाइजेशन है चेन्नई के अंदर की गई नाइनटीन फोर्टी फोर में, ठीक है। और ये कोऑर्डिनेटिंग एक्टिविटीज करवाता था। At the initial state the institute was engaged in the coordinating activities of some of institute like Oriental Research Institute and Madras Sanskrit Academy. जैसे कुछ यूनिवर्सिटीज को इकट्ठा किया जो कि ओरिएंटल स्टडी से रिलेटेड थी, उन कुछ यूनिवर्सिटीज को इकट्ठा किया, फिर सेमिनार करवाया, ठीक है, कॉन्फ्रेंस करवाई, आपस में जो भी इश्यूज थे वो सॉल्व किए जाते थे। किसमें? जो मैं कुप्पुस्वामी शास्त्री रिसर्च इंस्टीट्यूट के अंदर। फिर आता है मद्रास संस्कृत कॉलेज। मद्रास संस्कृत कॉलेज जो है वो नाइनटीन ज़ीरो फाइव में वी कृष्णन स्वामी अय्यर ने स्टार्ट किया। किसने किया? We Krishnan Krishna Swami Madras Sanskrit college शुरू किया वी कृष्ण स्वामी ने, ठीक है। और कब किया? नाइनटीन ज़ीरो फाइव में, नाइनटीन ज़ीरो फाइव में। तो इसमें क्या था? Visharda degree subject being Vedas, Vedanta, Mimamsa, Smriti, some allied subject. इसमें मतलब इसके अंदर जो सर्टिफिकेट दिए जाते थे ना वो संस्कृत लैंग्वेज रिलेटेड, अगर जो लोग वेद के रिगार्डिंग स्टडी करते थे, मीमांसा के रिगार्डिंग, फिर वेदांतों के रिगार्डिंग, तो उनके लिए उनको मतलब स्टडी करने के बाद में कोई ना कोई डिग्री या डिप्लोमा डिप्लोमा दिया जाता था जो उस लैंग्वेज से रिलेटेड होता था, जो लोग भी मद्रास संस्कृत विद्यापीठ में कॉलेज के अंदर पढ़ाई करने के लिए आते थे। इसके अलावा और भी हमारे हैं कॉलेजेस, जैसे कि ओरिएंटल इंस्टीट्यूट है, मिथ सोसाइटी है। मिथ सोसाइटी को स्टार्ट किया गया था सत्रह मेंबर्स के साथ में, जो कि अब चार सौ क्रॉस हो चुके हैं, बैंगलोर में है। ओरिएंटल इंस्टीट्यूट बड़ोदरा में है, ठीक है। नेक्स्ट ओरिएंटल मैन्युस्क्रिप्ट लाइब्रेरी जो है वो त्रिवंतम त्रिवंतपुरम में है, जिसमें पचास हजार से ज्यादा मैन्युस्क्रिप्ट रखी हुई हैं। उसके अलावा ओरिएंटल रिसर्च इंस्टीट्यूट है, संस्कृत एकेडमी है, संस्कृत साहित्य परिषद जो है वो कोलकाता में है। इसके अंदर आ, मतलब वो वाली बुक रखी है जो कि संस्कृत में पंडित वगैरह ने लिखी थी, जिसमें बहुत सारे लिमिटेड फाइनेंस रिसोर्स के बाद भी अनलिमिटेड लव और zeal for reach hierarchy of country, यानी कि जो संस्कृत साहित्य परिषद है कलकत्ता के अंदर, उसके अंदर कुछ पंडितों ने संस्कृत में किताबें लिखी हैं जिसमें ये बताया गया है कि हमारे यहाँ फाइनेंशियल क्राइसिस थी, यानी कि पैसा नहीं था, लेकिन लब तब भी लोग बहुत शांति से, न्याय के साथ में प्यार से रहते थे। मतलब उस टाइम के लोगों का जीवन कैसा था उसके बारे में बताया गया है।
ठीक है। और ये इंस्टीट्यूट कहाँ है? कलकत्ता के कलकत्ता में है। उसके बाद हमारा गवर्नमेंट संस्कृत कॉलेज, जिसमें वन अठारह सौ चौबीस के अंदर ईस्ट इंडिया कंपनी के मेथड्स के बारे में बताया कि वो लोग संस्कृत और ट्रेडिशन को लेकर के कैसे चलते थे। सरस्वती महाल लाइब्रेरी, सरस्वती महाल लाइब्रेरी जो है वो थंजावुर में है। Known to contain the largest and the most important collection of India manuscript in the world. पूरे वर्ल्ड में नंबर वन पे है कौन सी? सरस्वती महाल लाइब्रेरी, जो कि मनुस्क्रिप्ट को संभालती है। कहाँ है? थंजावुर में, ठीक है। उसके बाद हमारी कन्वेंशन लर्निंग प्रोग्राम के बारे में बात करते हैं। कन्वेंशन लर्निंग में दो आए, कन्वेंशन यानी कि जहां पर हम बुक्स से बुक्स के साथ मतलब बुक्स में पढ़ाई करते हैं और डिफरेंट डिफरेंट बुक्स का यूज करते हैं, उसके बाद हमें डिग्री प्रोवाइड की जाती है। ये ओपन भी हो सकती है और क्लासरूम भी हो सकती है। तो हमने इसे कन्वेंशन लर्निंग प्रोग्राम को टू टाइप से बांटा है, एक तो क्लासरूम एजुकेशन सिस्टम और डिस्टेंस एजुकेशन सिस्टम। डिस्टेंस आपको पता ही है, ओपन लर्निंग होती है, हमें कॉलेज में जाना होता है, अपने टाइम के अकॉर्डिंग हम लोग पढ़ सकते हैं और फ्री रह सकते हैं, है ना। और क्लासरूम में क्या होता है, हम टीचर के रिगार्डिंग पढ़ते हैं, जो हमें काम देता है वैसे करते हैं और सभी स्टूडेंट्स को सेम काम करवाया जाता है, एक ही टाइम के अंदर करवाया जाता है। जबकि इसके अंदर क्या होता है, हम अपनी मर्जी के मालिक होते हैं, कभी भी पढ़ सकते हैं, कोई भी टीचर का रोल नहीं होता, है ना। तो अब इसको थोड़ा डिटेल में कर लेते हैं। क्लासरूम एजुकेशन सिस्टम क्या होता है? Learning is a full time and major activity, learning full time होगी। Learner remain one role and continues the membership of learning institute. जो लर्नर है वो क्या है, कंटिन्यू रहेगा इंस्टीट्यूट के अंदर और किसी भी एक इंस्टीट्यूट से बिलोंग कर सकता है। लर्नर यूजुअली यंग होगा और जो लर्नर है ना, easy contact with fellow learner, मतलब जो उसके साथ वाले पढ़ने वाले हैं उन सभी के साथ कॉन्टेक्ट में रहेगा, उन सभी के साथ शेयरिंग करके स्टडी कर सकता है। उसके अलावा इस पर एक टीचर तो कंफर्म है, होगा ही होगा क्योंकि क्लासरूम स्टडी कर रहा है, एक फिक्स टाइमिंग भी होगी। डिस्टेंस एजुकेशन सिस्टम में क्या है, ये एक ओपन यूनिवर्सिटी है, ठीक है। इसके अंदर क्या होता है, जो स्टूडेंट है वो फ्री रहता है और पार्ट टाइम या फुल टाइम जैसा मन करे वैसे पढ़ सकता है। The learner return to a role in the hand sometime. The learner is a member of many institute. The learner is an adult. और डिस्टेंस में क्या है, वो एक नहीं बहुत सारी जगह से पढ़ सकता है, उसका जहां से मन करेगा वहां से कर सकता है अपने अकॉर्डिंग, ठीक है। The learner is adult, हो सकता है वो बड़ा भी हो और लेकिन उसका जो कॉन्टेक्ट है वो फेलो लर्नर से हो, ऐसा इजी नहीं होता, क्योंकि डिस्टेंस लर्निंग में क्या होता है, हम खुद जाते हैं, एडमिशन कराते हैं, पढ़ाई करते हैं, कोई हमारे साथ नहीं होता, वहाँ कोई क्लासरूम नहीं होता, हम अपने अकॉर्डिंग कर रहे होते हैं, ठीक है। जैसे कि मान लो आप डिस्टेंस से कर रहे हो, आप यूट्यूब से किसी भी टीचर के लेक्चर ले सकते हो, कोई फिक्स टीचर नहीं है, और आप डिस्टेंस लर्निंग कर सकते हो। हो सकता है आप ऑफिस में जा रहे हो, हो सकता है आप अपने घर पे पढ़ रहे हो, तो आपका फेलो कोई भी नहीं बन पाएगा, यानी कि जो सेम लर्निंग कर रहा हो ऐसा मतलब जो फेलोशिप है या फेलोवर पर्सन है या क्लासमेट है वो आपके साथ नहीं रहेगा डिस्टेंस एजुकेशन के अंदर। क्लासरूम में हमारे फ्रेंड्स होते हैं जो हमारे साथ सेम वर्क कर रहे होते हैं। Then the learner contact with the institute of infrequent and often take place across a distance, जिसमें बहुत ही कम जो मतलब कॉन्टेक्ट में टीचर्स के हम लोग आते हैं। ओपन डिस्टेंस लर्निंग सिस्टम जो स्टार्ट हुआ था वो sorry open learning distance system जो है वो इतना इजी नहीं है। उसके अलावा इस काम को इंदिरा गांधी नेशनल यूनिवर्सिटी के अंदर काफी टाइम तक कराया गया और उसके बाद में इस यूनिवर्सिटी के इस यूनिवर्सिटी का जो काम था ओपन लर्निंग का वो एन टी ए को दे दिया गया, ठीक है। तो अब एन टी ए ही ऑथराइज करती है कौन सी यूनिवर्सिटी ओपन ओपन एजुकेशन देगी और कौन सी यूनिवर्सिटी नहीं देगी। उसके अलावा कन्वेंशन प्रोग्राम में कुछ प्रोफेशनल कोर्स हैं like B Tech, M B B A, C A, L L B, M B A. B Tech क्या है, इंजीनियरिंग से रिलेटेड डिग्री देता है। एम बी बी एस में हमें डॉक्टर रिलेटेड डिग्री मिलती है, ये हमारे प्रोफेशनल कोर्स है। C A accountant related, L L B law related और M B A management of business से रिलेटेड। तो ये प्रोफेशनल कोर्स है जिसमें हम लोग खुद मतलब इस इस डिग्री को प्राप्त करने के बाद हम अपना काम खुद से कर सकते हैं, एक प्रोफेशनल पर्सन बन जाते हैं। उसके बाद कन्वेंशनल डिग्री कोर्स कौन कौन से हैं, एम एस सी, एम कॉम और M A. M S C masters of science, M Com master of commerce, M A masters of arts. इसके अंदर क्या होता है, साइंस रिलेटेड सब्जेक्ट पढ़ाए जाते हैं और दो साल की ये डिग्री होती है, पोस्ट ग्रेजुएशन प्रोग्राम होता है। एम कॉम में मास्टर ऑफ कॉमर्स, कॉमर्स से रिलेटेड ऑल सब्जेक्ट्स आपको पढ़ाए जाएंगे, टू टू इयर्स का पोस्ट ग्रेजुएशन प्रोग्राम होता है। Next M A arts related subject पढ़ाए जाएंगे, ठीक है, और इस ये भी टू इयर्स का पोस्ट ग्रेजुएशन का प्रोग्राम हो सकता है। आफ्टर बी ए हम एम ए कर सकते हैं, आफ्टर बी कॉम हम एम कॉम कर सकते हैं, आफ्टर बी एस सी हम एम एस सी कर सकते हैं। तो ये हमारे कुछ कन्वेंशनल डिग्री कोर्स थे जिनको हम कर सकते हैं और पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री हमको मिल जाती है। फिर आता है नॉन कन्वेंशनल कोर्स इन इंडिया, ये सबसे हटके होते हैं, ठीक है। इसको करने के बाद हम किसी एक फील्ड के अंदर जा सकते हैं, लाइक पेट ग्रूमर। इसके अंदर क्या है, हमें सिखाया जाता है कि हम जो छोटे छोटे पेट्स हैं पशु पक्षियों के पशुओं के, उनको कैसे संभाल सकते हैं, उनकी देखरेख कैसे कर सकते हैं। उसके बाद सेलिंग बहुत होती है, आजकल ये काम बहुत ज्यादा ट्रेंड में है। Next ethical hacking, computer hacking सुना है, मोबाइल हैकिंग सुना है, किसी की भी I D network के माध्यम से। तो ये एक अलग से कोर्स करवाया जाता है जिसमें ना तो ये स्टडी चलती है ना ये स्टडी चलती है, नॉन कन्वेंशनल कोर्स है, ठीक है। फिर आता है कारपेट टेक्नोलॉजी, जिसमें हम लोगों को चटाई बनानी, गलीचे बनाने, काफी डिजाइनर सामान बनाना सिखाया जाता है। उसके अलावा एक अपना होता है फैशन डिजाइनिंग, जिसमें हमें फैशन से रिलेटेड मतलब कौन सी चीज हम ट्रेंड में ला सकते हैं उस चीज को सिखाया जाता है। नेक्स्ट आता है मैसियोलॉजी। मैसियोलॉजी में क्या होता है, म्यूजियम वगैरह के बारे में बताया जाएगा, वहां पर कैसा सेटअप होता है कैसा नहीं होता। इसी तरीके से लाइब्रेरी रिलेटेड मिलती है और भी ऐसे बहुत सारे नॉन कन्वेंशनल कोर्स हैं जो इंडिया में करवाए जाते हैं, ठीक है। तो ये तो हमारे ओरिएंटल स्टडी और कन्वेंशन और नॉन कन्वेंशन के बारे में बताया मैंने और ट्रेडिशनल स्टडी के बारे में बताया है, ओके। उसके बाद हमारा आता है policy maker agencies for higher education. Higher education के रिगार्डिंग कौन कौन पॉलिसीज बनाता है। फर्स्ट हमारा सेंट्रल गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट जो है उसको कुछ मतलब उसकी अपनी अथॉरिटीज हैं जो कुछ पॉलिसीज को बनाती है हमारी यूनिवर्सिटीज के रिगार्डिंग, जिसमें हम सेंट्रल यूनिवर्सिटी को लेकर चलते हैं। स्टेट गवर्नमेंट के अंदर स्टेट गवर्नमेंट जो है वो स्टेट यूनिवर्सिटीज के रिगार्डिंग रूल एंड रेगुलेशन को इशू करता है। और सी ए बी ई, सी ए बी ई हमारे थर्ड है, मतलब थर्ड सी ए बी ई जो है मतलब central advisory board of education, जो एजुकेशन से एजुकेशन के रिगार्डिंग एडवाइस देता है सभी को कि कौन किस टाइप का रूल कहाँ पर लागू करना चाहिए, और जितने भी यूनिवर्सिटीज है ना वो सी ए बी ई के अंडर काम करते हैं। M O E ministry of education वो अथॉरिटी जो है वो डिवाइड करती है। पहले एम एच आर डी करती थी, अब कौन है एम ओ ई, जिसकी रिगार्डिंग हमने कुछ यूनिवर्सिटीज को बांटा है और हम उसके बारे में अब पढ़ते हैं। फर्स्ट आती है सेंट्रल यूनिवर्सिटीज। सेंट्रल यूनिवर्सिटी जो सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथ में है, मतलब वही उसके रिगार्डिंग रूल्स एंड पॉलिसीज को बनाती है। करंट टाइम में सेंट्रल यूनिवर्सिटी जो हमारे पास है वो फिफ्टी फोर है, ठीक है। सेंट्रल यूनिवर्सिटीज जो है वो सेंट्रल यूनिवर्सिटी एक्ट दो हज़ार नौ के रिगार्डिंग काम करती है। सेंट्रल यूनिवर्सिटी एक्ट जो है वो क्या है, दो हज़ार नौ, दो हज़ार एक्ट के रिगार्डिंग जो है वो काम करती है। कौन? Central universities. और अलीगढ़ जो नंबर वन पे कौन सी सेंट्रल यूनिवर्सिटी है? अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी जो है वो नंबर वन पे है। ये कब बनाई गई थी? नाइनटीन नाइनटीन जीरो फाइव के अंदर बनाई गई थी। ओके, नाइनटीन नाइनटीन ट्वेंटी के अंदर बनाई गई थी अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी जो नंबर वन पर है हमारे यहाँ। अभी करंटली जो अभी का सिचुएशन है उसमें चौवन सेंट्रल यूनिवर्सिटीज हैं। उसके अलावा स्टेट यूनिवर्सिटी जो स्टेट गवर्नमेंट के रिगार्डिंग, यानी कि स्टेट गवर्नमेंट से रूल बनाती है उसके रिगार्डिंग काम करती है, वो होती है हमारी स्टेट यूनिवर्सिटीज। मतलब स्टेट गवर्नमेंट जो है इनके लिए रूल्स बनाती है और उसके अलावा इनका जो सब्जेक्ट मैटर है वो तैयार करती है, ठीक है। तो स्टेट यूनिवर्सिटी अब हमारे करंटली कितने, नौ चार फोर फोर थ्री, यानी कि फोर हंड्रेड फोर्टी थ्री है, ठीक है। तो ये लोकल लेजिस्लेटिव एक्ट के तहत प्रिपेयर की जाती हैं। लोकल लेजिस्लेटिव एक्ट आया तो नाइनटीन फिफ्टी में था, बट बाद में इसको चेंज कर दिया गया नाइनटीन सेवेंटी सिक्स में, कॉन्स्टिट्यूशनल चेंज के रिगार्डिंग नाइनटीन सेवेंटी सिक्स में किसको, स्टेट यूनिवर्सिटीज एक्ट को, जिसमें हमारी अब कितनी यूनिवर्सिटीज है टोटल है four four three universities. Deemed universities वो यूनिवर्सिटीज होती हैं जिनके अंदर पता है मतलब ये बिल्कुल सेम टू सेम इन यूनिवर्सिटीज की तरह काम करती हैं, पर इनको अथॉरिटी नहीं दी गई होती किसी भी चीज की, मतलब इनके लिए रूल और रेगुलेशंस बनाने वाला कोई भी नहीं होता। ये काम बहुत ही बेस्ट कर रही होती है। डीम्ड यूनिवर्सिटीज वो होती हैं। अभी करंट टाइम में वन ट्वेंटी सिक्स है हमारे इंडिया में। तो डीम्ड डीम्ड यूनिवर्सिटी का काम क्या होता है कि गवर्नमेंट इनको अथॉरिटी दे रखी है कि आप अपने आप अपने डिग्रीज इशू कर सकते हैं, उसमें हमारा कोई रोल नहीं रहने वाला, बट अगर गलत काम किया तो यूनिवर्सिटी के लिस्ट से निकाल दिया जाओ, मतलब ना तो इनके लिए स्टेट कोई रूल बनाएगा ना ही सेंट्रल गवर्नमेंट कोई रूल बनाएगी। ये अपने रूल्स भी खुद बनाती हैं, अपना डाटा खुद तैयार करती हैं, अपना सब्जेक्ट मैटर खुद तैयार करती हैं, ठीक है। और करंट टाइम में कितनी है, वन ट्वेंटी सिक्स है। फिर आता है प्राइवेट यूनिवर्सिटीज। अब जो है ना गवर्नमेंट और स्टेट के साथ साथ प्राइवेट जो हमने पढ़ा है ना पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, तो उसके अंदर प्राइवेट लोगों को भी अथॉरिटी दी गई है कि वो अपनी यूनिवर्सिटीज को खोल सकते हैं, बट उनके लिए कुछ रूल्स जो हमने सेंट्रल गवर्नमेंट के मानने पड़ेंगे, बाकी रूल्स वो अपने अकॉर्डिंग सेटअप कर सकते हैं अपनी यूनिवर्सिटीज के रिगार्डिंग। और ये यूनिवर्सिटीज कितनी है हमारे यहाँ पर फोर जीरो थ्री यानी कि चार सौ तीन यूनिवर्सिटी जो है प्राइवेट लिस्ट के अंदर है। नेक्स्ट आता है हमारा मेटा यूनिवर्सिटीज। मेटा यूनिवर्सिटीज क्या होती हैं, जो हमारे इंडिया इंडिया की हो भी सकती है और बाहर की भी हो सकती हैं, ठीक है। ये एक मतलब टेक्निकल एजुकेशन देती हैं और इनकी एजुकेशन बहुत ही अच्छी होती है। जैसे कि हम मान लो बाहर की टेक्नोलॉजीज को अपने यहाँ लेना चाहते हैं, ठीक है, अमेरिका की या फिर किसी अमेरिका की मान लो या किसी अनदर कंट्री, कोई भी कंट्री हो सकती है, तो वहाँ की यूनिवर्सिटीज जो है ना अपना सर्टिफिकेट बना के देगी, अपना डिप्लोमा अपना डिग्री इशू कर सकती है और ये ऑनलाइन डिग्री जो होती है वो होती है। मेटा यूनिवर्सिटीज के अंदर क्या है, मिक्सअप करना, दो कंट्रीज के कल्चर को समझना, दो कंट्रीज की टेक्नोलॉजी को समझने का काम करवाती है कौन, मेटा यूनिवर्सिटीज, ठीक है। कोई भी न्यू टेक्नोलॉजी आती है तो उसको सिखाने का काम कौन करता है, मेटा यूनिवर्सिटीज करती है। फिर आता है लैंग्वेज रिलेटेड यूनिवर्सिटीज, जिनमें से लैंग्वेज मतलब डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेज को सिखाने के रिगार्डिंग ये हमारे यहाँ पर टोटल सिक्स हैं, सिक्स हैं जिनमें से तीन तो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज के रिगार्डिंग काम करती हैं, तीन जो है वो सेंट्रल यूनिवर्सिटी है यूनिवर्सिटी है और तीन जो है वो डीम्ड है यानी कि मानी गई है। लैंग्वेज यानी कि डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेज को सिखाने का काम करती हैं वो हमारे यहाँ पर टोटल सिक्स यूनिवर्सिटी, जिनमें थ्री तो है डीम्ड यूनिवर्सिटी, थ्री कौन है, सेंट्रल यूनिवर्सिटी। ओके, तो डीम्ड क्यों है, क्योंकि वो अच्छा काम तो अच्छा कर रही है लेकिन उनको अथॉरिटी नहीं मिली हुई गवर्नमेंट से, तो वो अपने रूल्स एंड रेगुलेशंस खुद बनाती हैं। नेक्स्ट हमारे यहाँ पर है इंटर यूनिवर्सिटी सेंटर। तो इंटर यूनिवर्सिटी सेंटर के रिगार्डिंग बता रही हूँ, यूजीसी के मतलब यूजीसी खुद ने ऑटोनोमस बॉडी आईयूसी के नाम से कर रखी है, ठीक है। इंटर यूनिवर्सिटी सेंटर जो है, they provide only platform for researcher. Inter university क्या है, ये यूनिवर्सिटी से कॉन्ट्रैक्ट करके रखते हैं, ठीक है, और रिसर्चर को एक प्लेटफॉर्म प्रिपेयर करके देते हैं कि आप हमारे यहाँ पर आइए, डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट के रिगार्डिंग रिसर्चिंग कीजिए और नया नया मतलब सब्जेक्ट मैटर लेके आइए, ठीक है। तो ये काम कौन करवाता है, आईयूसी, इंटर यूनिवर्सिटी सेंटर करवाते हैं। लेकिन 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 ये कि ये किसी को भी सर्टिफिकेट प्रोवाइड नहीं करते, कोई डिप्लोमा या डिग्री भी नहीं देते हैं। सिर्फ आप अपना काम निकालने के लिए इन यूनिवर्सिटीज में आ सकते हैं अगर आपको कोई भी मतलब ज्यादा यूनिक डाटा की जरूरत है तो रिसर्च के रिगार्डिंग, लेकिन आपको उसके रिगार्डिंग कोई भी सर्टिफिकेट इशू करके नहीं देती। फिर आता है एसोसिएशन ऑफ इंडिया। एसोसिएशन में क्या होता है, कुछ वॉलंटियर टीचर्स, जैसे बड़े बड़े कॉलेजेस के जो चांसलर हैं, वाइस चांसलर हैं, फिर प्रोफेसर्स हैं, वो मिलकर के एक एसोसिएशन प्रिपेयर करते हैं, आ, मतलब फिर कॉन्फ्रेंस करते हैं आपस में किसी भी एक सब्जेक्ट मैटर के किसी भी एक प्रॉब्लम के प्रॉब्लम को सॉल्व करने के रिगार्डिंग। तो ये एसोसिएशन कहलाती हैं एसोसिएशन ऑफ इंडियंस, मतलब इंडिया के जो और टीचर्स हैं, प्रोफेसर्स हैं, बड़ी यूनिवर्सिटीज के जो भी चांसलर वगैरह हैं, उनकी एक कॉन्फ्रेंस होना। नेक्स्ट आता है HERA, HERA for higher education, higher education empowerment regulation agency. अब हीरा कौन है हमारे यहाँ पर जो यूनिवर्सिटीज के रिगार्डिंग रूल्स एंड रेगुलेशंस को अच्छे से तैयार करता है वो है ए आई सी टी ई, ठीक है। ए आई सी टी ई जो है वो टेक्निकल एजुकेशन के रिगार्डिंग रूल्स एंड रेगुलेशन को प्रिपेयर करता है। तो इसी के रिगार्डिंग हीरा को बनाया गया है। हीरा के अंदर क्या है, higher education empowerment regulation agencies. ये किस लिए होती है? Plan to replace U G C and aimed at putting at the end of inspector Raj, ठीक है। All India Council of Technical Education. पहले क्या था, सभी के सभी जो अथॉरिटीज थी वो यूजीसी को थी, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन को, बट वो अथॉरिटीज अब उठाकर किसको दे दी गई हैं, ए आई सी टी ई को, ठीक है। All India Council of Technical Education. फिर आता है फॉर्मल एजुकेशन। फॉर्मल एजुकेशन वही जो गवर्नमेंट बॉडी के अकॉर्डिंग डाटा तैयार किया गया, स्ट्रक्चर्ड, हमें वही सिलेबस दिया गया, ट्रेडिशनल क्लासरूम में गए, टीचर ने पढ़ाया और that's it. ये फॉर्मल एजुकेशन है जहां पर सभी को सेम एजुकेशन मिल रही है, जहाँ पे किसी के साथ कोई भी भेदभाव वगैरह नहीं हो रहा। Then आता है इनफॉर्मल एजुकेशन। इसमें क्या होता है, इनफॉर्मल मतलब डिस्टेंस एजुकेशन बोल सकते हैं एक तरीके से, जिसमें आप यूँ बोल सकते हैं कि बिहेवियर, स्किल, वैल्यूज वगैरह को पढ़ाया जाता है। फिर डिस्टेंस एजुकेशन के regarding open and distance learning बोलते हैं, ओडियल सिस्टम, जिसमें क्या होता है इनको अप्रूवल दी जाती है, ठीक है। और बी आर अम्बेडकर यूनिवर्सिटी जो है वो हमारे यहाँ पे सबसे पहले आई थी, जिसने डिस्टेंस लर्निंग प्रोग्राम शुरू किया था, नंबर वन पे रही है B R B R Ambedkar university. कहाँ है? आंध्र प्रदेश में है, ठीक है। और इसके रिगार्डिंग जो इग्नू बनाई गई थी उसको बहुत सारी अथॉरिटीज दी गई थी कि आप मतलब डिस्टेंस एजुकेशन से, से रिलेटेड सब्जेक्ट मैटर को प्रिपेयर कर सकते हैं, या फिर उनके रिगार्डिंग कब एग्जाम होंगे कब नहीं होंगे, किस किस की एंट्री हो सकती है किसकी नहीं हो सकती। तो इसके लिए क्या है, इग्नू को पहले बनाया गया था, उसके बाद में इग्नू को वहां से उस लिस्ट से हटा दिया गया। इग्नू ओपन यूनिवर्सिटी आज भी है, लेकिन वो मतलब उसके अंदर और कॉलेजेस काम नहीं करते हैं। अब क्या है, जो हमारी यूजीसी है नेट, ठीक है, तो एनटीए को ही ग्रांट दी गई है कि आप खुद डिस्टेंस लर्निंग प्रोग्राम भी करवाइए। और उसके बाद में हमारी आती है वैल्यू एजुकेशन। वैल्यू एजुकेशन के अंदर क्या होता है, हम मतलब किसी बच्चे को डील करना सिखाते हैं, ठीक है, बेसिक लाइफ की प्रॉब्लम से, prepare for profession और job, more values for child and deal with daily basis life problems. मतलब बच्चे को ऐसी शिक्षा देना कि वो अपनी लाइफ की जो प्रॉब्लम्स हैं उनको खुद सॉल्व कर सके, then और प्रिपेयर हो सके किसी भी प्रोफेशन या फिर जॉब के लिए। तो वैल्यू एजुकेशन में हमने यही बोला कि हम ये देखते हैं कि वो पर्सन सही से काम कर पा रहे हैं, मतलब कि इसके सोर्स जो है वो वैल्यू क्रिएशन के तीन है। Number first, regulation subject of school curriculum, Is the first of value education. कि वैल्यू मतलब किसी भी स्कूल करिकुलम में भेजने से पहले उसको गेम्स, क्रिएटिविटी, ड्राइंग वगैरह का काम करवाना। को करिकुलम एक्टिविटीज में क्या होता है, second important source for development values, मतलब उस पर्सन को डेवलप करना। और थर्ड क्या है, environment is third value education. Environment जो है वो जो वो हमारा क्या है, थर्ड वैल्यू एजुकेशन। मतलब तीन सोर्स होते हैं हमारे एजुकेशन के। नंबर फर्स्ट रेगुलर। रेगुलर के अंदर क्या होता है, हम रेगुलर क्लासरूम अपना अटेंड कर रहे हैं, डेली की पढ़ाई को कर रहे हैं। को करिकुलम एक्टिविटीज यानी कि पढ़ाई के साथ साथ जैसे हम देखते हैं स्कूल में कई बार ड्राइंग कंपटीशन होता है, सिंगिंग होता है, डांस होता है, या डिफरेंट डिफरेंट कल्चरल एक्टिविटीज होती हैं, तो वो को करिकुलम एक्टिविटीज हो गई। ओके, थर्ड हमारा क्या होता है, हमारे आसपास का एनवायरनमेंट या फिर हमारे स्कूल का एनवायरनमेंट कैसा है, किस तरीके के माहौल में हम लोग रह रहे हैं। तो ये तीन चीजों का इफेक्ट बहुत ज्यादा होता है किस पर, वैल्यू एजुकेशन के ऊपर। फिर आता है ई पाठशाला। ई पाठशाला यानी कि जो अभी चल रही है ऑनलाइन टेक्नोलॉजी, जब से कोरोना आया तब से तो इसका जो इम्पोर्टेंस है वो बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप लोग देख रहे होंगे आजकल यूट्यूब पर पढ़ाई बहुत ज़्यादा हो रही है, या फिर बहुत सारे ऐप ऐसे बन चुके हैं जिनके थ्रू हम लोग पढ़ाई कर सकते हैं। ठीक है, तो वो आएंगे ई पाठशाला के अंदर। ई पाठशाला यानी कि इंटरनेट वाली पाठशाला, और ये कौन चला रहा है, एम एच आर डी चला रही है। ठीक है, एम एच आर डी के अंदर चल रही है, और इसके अंदर एम एच आर डी को क्या बोल रहे हैं, एम ओ ई करंटली बोलते हैं। ठीक है, इसके अंदर आ, मतलब एक तो भारत स्किल आता है, ई स्किल इंडिया आता है, नैश नैश कंप्यूटर आता है, स्किल बिल्ड आता है, टेक्स एंड डिजिटल लर्निंग, स्वयं, एन पी टी एल, तो ये सभी क्या है, ई पाठशाला के तहत आते हैं। स्वयं पता होगा ना आपको, हम लोग देखते हैं जो डी डी के चैनल्स पे आता है स्वयं के लेक्चर्स। फिर आता है ई पाठशाला और शिक्षा। अब हम पढ़ेंगे कुछ हमारे इम्पोर्टेंट जो इंस्टीट्यूट्स हैं जो सबसे बड़े लेवल पे काम कर रहे हैं। उसमें नंबर वन पे आता है नीपा। नीपा बोल दो, न्यूपा बोल दो, National University of Education Planning and Administration. ये बना था उन्नीस सौ बासठ में, ठीक है, और हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली। न्यूपा की full form National University Education Planning and Administration. कब बना था? नाइनटीन सिक्सटी टू में। किसके रिगार्डिंग है? यूनिवर्सिटीज की जो एजुकेशन की प्लानिंग के लिए, वहां के एडमिनिस्ट्रेशन के रिगार्डिंग और सिलेबस के रिगार्डिंग बनाया गया था। ठीक है, तो उस टाइम पर चांसलर थे प्रोफेसर एन आर माधव, और अब कौन है? महेश चंद्र संत। ठीक है, एफिलिएशन किसने दी है? यू जी सी ने दी है। अच्छा, उसके ये क्या है? एक अपेक्स बॉडी है in the field of education planning and administration. ठीक है, और इसके अंदर फोर ईयर के जो हमारे कोर्सेज होते हैं वो भी करवाए जाते हैं। मिशन क्या था इसका? To become a centre of excellence in education policy planning management by promoting advance level teaching. इसका मेन मतलब मिशन क्या रहा है? यही रहा है कि एजुकेशन की पॉलिसीज बनाना, अच्छी से अच्छी प्लानिंग करना मैनेजमेंट के रिगार्डिंग, और टीचिंग रिसर्च की जो कैपेसिटी है इंडिया के अंदर उसको ग्लोबल करना। फिर हमारा है यू दिशा।
Unified district education system for education, एक डिस्ट्रिक्ट लेवल की बात की गई है यू दिशा के अंदर, ठीक है। फॉर स्कूल एजुकेशन, किसके लिए है? स्कूल एजुकेशन के रिगार्डिंग है। ये हायर लर्निंग के रिगार्डिंग था, ये स्कूल एजुकेशन के रिगार्डिंग है। क्या है? U Disha, unified district education system for education, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा, एक मिनट, यूनिफाइड डिस्ट्रिक्ट इंफॉर्मेशन आएगा, सॉरी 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 एजुकेशन नहीं है, ये इंफॉर्मेशन सिस्टम है, इंफॉर्मेशन सिस्टम फॉर एजुकेशन। ये यूनिफाइड डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट लेवल पर हमें इंफॉर्मेशन चाहिए, उसके रिगार्डिंग यहाँ पर हम कर सकते हैं। फिर आता है सर्व शिक्षा अभियान जो अभी भी चल रहा है। ये स्टार्टिंग तो नाइनटीन की सेंचुरी में हो गया था, लेकिन इसकी जो रियल मतलब प्रोग्रेस हुई है वो टू थाउजेंड वन में हुई है, ठीक है। तो सर्व शिक्षा अभियान जो है फॉर मतलब फॉर ऑल वुमेन तो लिखा है, लेकिन इसके अंदर बहुत सारी चीजें बताएंगी, जैसे कि सिक्स टू फोर्टीन ईयर्स के बच्चों के लिए free of cost education provide करना, हर घर शिक्षा, हर बच्चे को शिक्षा मिलनी चाहिए, और गर्ल्स के साथ जो भेदभाव होता था कि लड़कियों को स्कूल नहीं भेजेंगे, तो इसीलिए कहा गया फॉर ऑल वुमेन्स कि वुमेन्स को बीच में ऐड किया गया है कि वुमेन्स को एजुकेशन दी जानी बहुत ही जरूरी है, ठीक है। इसीलिए इसमें कहा गया सर्व शिक्षा अभियान, यानी कि छोटे बच्चों को तो शिक्षा मिले ही मिले, साथ में बड़े बच्चे वो जो गर्ल्स वगैरह हैं उनको भी मिले, वुमेन एजुकेशन होनी बहुत ही जरूरी है। फिर आता है रूसा, राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान, जिसमें हायर एजुकेशन की बात हम लोगों ने की है, ठीक है। ये कम इस, इसको C S C C S S बोलते हैं, सेंट्रल सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम, और स्टार्ट कब हुआ? टू थाउजेंड थर्टीन में। रूसा जो है सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम के द्वारा चलाया गया, तो स्टार्ट किया गया टू थाउजेंड थर्टीन में। इसकी फुल फॉर्म क्या है? राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान। इसकी जो एम है क्या क्या है देखो, provide statutory funding to eligible state higher education institutions. ऐसे स्टेट जहां पर बच्चे बहुत ज्यादा हायर एजुकेशन को लेने के लायक, उनको क्या है, फंडिंग करवाता है। नेक्स्ट the central funding जो फंडिंग का रेशियो है वो क्या है, sixty five thirty five general category के लिए, ठीक है, नाइनटी टेन स्पेशल कैटेगरी के लिए, और हंड्रेड परसेंट फॉर यू टी। यानी कि इसका जो रेशियो है sixty five thirty five for general, ठीक है, ninety ratio ten for scheduled और हंड्रेड परसेंट फॉर यू टी के रिगार्डिंग, ठीक है। जो रूसा मतलब जो फंडिंग करवा रहा है वो इसके रिगार्डिंग करवा रहा है। जनरल्स को देते हैं sixty five percent and thirty five, और नाइन्टी और टेन शेड्यूल एरिया के लिए, और हंड्रेड परसेंट फॉर यू टी के लिए। यानी हम सिक्सटी फाइव परसेंट ये देगा, थर्टी फाइव परसेंट वो लोग खुद लगाएंगे जो फंडिंग है। और इसमें शेड्यूल्ड के लिए नाइन्टी शेड्यूल्ड एरियाज जो होते हैं उनके रिगार्डिंग नाइन्टी की नाइन्टी परसेंट फंडिंग कौन दे रहा है, रूसा दे रहा है, और टेन परसेंट वो पर्सन खुद लगा रहे हैं। और यूनियन टेरिटरी में क्या हो रहा है, हंड्रेड परसेंट रूसा के थ्रू ही दी जाती है हायर एजुकेशन के आ, मतलब हायर एजुकेशन के इंस्टीट्यूट को सेटअप करने के लिए। ओके, then आता हमारा department of higher education M O E, ministry of education दो हज़ार पंद्रह तक ministry of human resource department रहा था, ठीक है। इसका विजन क्या था, to realise Indian human resource potential to fulfil higher education sector with equity inclusion. तो इनका विजन यही था कि जो हमारे यहाँ पर ह्यूमन है यानी कि लोग हैं उनको अच्छी शिक्षा देकर के इस तरीके का बनाया जाना ताकि वो मतलब को, आ, कोई भी अच्छा सा काम कर सके और लोगों को भी कोई ना कोई काम दे सके, ठीक है। उसके अलावा इंडिया को विश्व गुरु बनाने का प्लानिंग थी किसकी, एम ओ ई के रिगार्डिंग मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के कामों के अंदर, ठीक है। फिर हमारा आता है, ये तो पढ़ी लिया एम ओ ई के बारे में। Objective to expand the higher education sector in all modes of delivery to increase the G E R. क्या इनका मेन ऑब्जेक्टिव क्या था, जी ई आर को बढ़ाना। और उस दिन भी हमने पढ़ा था ना, हमने क्या मतलब एक्सपेक्टेशन कर रखी है कि दो हज़ार पैंतीस तक हायर एजुकेशन में जी ई आर फिफ्टी परसेंट होना चाहिए और दो हज़ार तीस तक जो प्राइमरी सेकेंडरी एजुकेशन और प्राइमरी एजुकेशन है उसका जी ई आर हंड्रेड परसेंट होना चाहिए। हमने उस दिन भी ये पढ़ा था। और अभी करंट जी ई आर जो है वो थर्टी टू परसेंट का है, ठीक है। और इन सब के अलावा जो हमारी यूनिवर्सिटीज है ना, कुछ फेक यूनिवर्सिटीज होती हैं जिनमें से अभी करंटली सत्ताईस अगस्त दो हज़ार बाईस को निकाली गई है ये लिस्ट, ठीक है। सत्ताईस अगस्त दो हज़ार बाईस को इक्कीस यूनिवर्सिटीज को फेक बताया गया है। फेक यूनिवर्सिटी की लिस्ट में पहले चौबीस यूनिवर्सिटीज थी, अब करंटली कितनी है, इक्कीस यूनिवर्सिटीज जो है वो फेक यूनिवर्सिटी है, ठीक है। जी ई आर के बारे में बताया गया। जी ई आर क्या होता है, स्टैटिकल मेजर होता है determining the number of student enrol in under graduate, post graduate और रिसर्च लेवल। जी ई आर के अंदर हम ये देखते हैं ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो में कि जो हमने सेटअप किया है कितने बच्चों को शिक्षा मिलनी चाहिए उनमें से कितने को मिल रही है, यानी कि कितने बच्चे वहां पर एनरोल हो रहे हैं हमारे हायर एजुकेशन में, प्राइमरी एजुकेशन में, सेकेंडरी एजुकेशन में और रिसर्च के अंदर। तो ये हम जी ई आर के थ्रू मेजर कर सकते हैं। और करंटली हमारा जी ई आर जो है वो थर्टी टू परसेंट चल रहा है। टू थाउजेंड थर्टी तक हमें जो सेकेंडरी एजुकेशन है उसका जी ई आर हंड्रेड परसेंट करना है और जो हायर एजुकेशन है उसका फिफ्टी परसेंट करना है। कब तक, टू थाउजेंड थर्टी तक। ओके, ये हमने पहले ही पढ़ा था और दोबारा रिपीट करवा दिया। Then apex level bodies जो है वो कुछ हैं जो मतलब खुद रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाती है, उनमें दो हैं, एक तो रेगुलेटरी बॉडीज, एक रिसर्च काउंसिल। जो रिसर्च के रिगार्डिंग करती है वो ये है, रेगुलेटरी बॉडी ये है। U G C university grant commission universities के रिगार्डिंग ग्रांट्स देती है, रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाती है, सब्जेक्ट मैटर प्रिपेयर करती है। ए आई सी टी ई ये टेक्निकल एजुकेशन के रिगार्डिंग है, ठीक है। और काउंसिल ऑफ आर्किटेक्चर यानी कि आर्किटेक्ट जैसे बिल्डिंग्स वगैरह बनाते हैं उनके रिगार्डिंग है, ठीक है। तो यू जी सी की full form university grant commission. Next A I C T E की ऑल हाँ, All India Council of Technical Education, और नेक्स्ट है काउंसिल फॉर आर्किटेक्चर। तो ये तीन तो रेगुलेटरी बॉडी होगी इनकी, ये टेक्निकल के रिगार्डिंग, ये डिग्री कोर्सेज के रिगार्डिंग और ये आर्किटेक्चर के रिगार्डिंग। फिर रिसर्च सेंटर है आई सी पी आर। आई सी पी आर की फुल फॉर्म फिलोसफी के रिगार्डिंग अगर रिसर्च करनी है तो Indian Council of Philosophy Research, और सोशल साइंस के रिगार्डिंग करनी है तो आई सी एस एस आर क्यों, Indian Council Social Science and Research. ये काउंसिल बनी किस लिए? सोशल साइंस पर रिसर्च करने के लिए, जो हमारा समाज है उसके ऊपर। फिर है I C H R, Indian Council of Historical Research, हमारी हिस्ट्री पर हमें कोई रिसर्च करनी है तो आई सी एच आर है। N C R I, National Council of Rural Institutes, rural यानी गांवों में पढ़ाई के रिगार्डिंग हम लोग करते हैं तो Centre of Study in Civilization करनी है तो philo Centre of Study in Civilization Project of History of Indian Science जो है P H I S P C. N C R I का full form National Council of Rural Institute. और ये दोनों कहाँ हैं? इन दोनों का हेडक्वार्टर है दिल्ली, ठीक है। आई सी पी आर और आई सी एस एस आर का, आई सी पी आर क्या है? फिलोसफिकल रिसर्च के regarding, S S R social science के रिगार्डिंग, और इसका है गुवाहाटी, गुवाहाटी, नेक्स्ट हैदराबाद, ठीक है। I C H R Indian Council of Historical Research यानी हिस्ट्री पर जो रिसर्च करते हैं वो कहाँ है? गुवाहाटी में है। और एन सी आर आई का कहाँ है? हैदराबाद में है। और सिविलाइजेशन के रिगार्डिंग जो है स्टडी ऑफ सिविलाइजेशन फिलोसफी के अंदर जो करवाई जाती है वो है P H I S P C, ठीक है। उसके अलावा एम एच आर मतलब एम ओ ई के अकॉर्डिंग जो कुछ इंस्टीट्यूट्स हैं, जैसे आई I T है हमारी, वो भी करंट में सिक्सटीन है, आई I am thirteen है, N I T thirty one है, और आई ट्रिपल I T कितनी है? फोर है, ठीक है। और उसके अलावा I S C Bangalore जो है वो वन है, I I S E R five है। और एन टी ए क्या है? एन टी ए अप्रूव करता है यूनियन कैबिनेट को। बस एन टी ए को अप्रूव किया है यूनियन कैबिनेट ने नवंबर दो हज़ार सत्रह में। ये एक ऑटोनॉमस बॉडी है, टेस्टिंग एजेंसी है, जो हर प्रकार के अगर हायर एजुकेशन में आप एंटर करना चाहते हो तो आपको एन टी ए के जो एग्जाम है उनको क्रैक करना होगा। जैसे कि टीचर बनने के लिए हम लोग करते हैं नेट एन टी ए का एग्जाम क्रैक, ठीक है, और नीट का एग्जाम, और एन टी ए बहुत सारे ऐसे और भी एग्जाम है जो हायर एजुकेशन के रिगार्डिंग क्रैक करवाता है, ठीक है। और यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन क्या है? U G C.
हाँ, एन टी ए द्वारा करवाए जाने वाले एग्जाम सुन लीजिए, जे ई ई का है, नीट यू जी का है, सी एम ए टी का है, जी पी ए टी का है, असेसमेंट वगैरह है, वो कौन करता है? एन टी ए ही करता है। और उसके बाद university grant commission you ji सी क्या है? स्टेचुरी बॉडी है, स्टैब्लिश हुई थी नाइनटीन फिफ्टी सिक्स में, हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली है। ओके, you ji सी का यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन का स्टेचुरी बॉडी है ये, नाइनटीन फिफ्टी सिक्स में स्टैब्लिशमेंट हुई है, हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। तो आपका आज का थर्ड लेक्चर कंप्लीट जो किस पे था? Oriental convention and non convention learning पे था और पॉलिसी मेकिंग एजेंसीज के बेस पर था। ठीक है, मे बी आपको अच्छे से समझ में आया होगा। कोई भी क्वेरी हो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें एंड ज्यादा से ज्यादा अपने फ्रेंड्स से शेयर करें। Thanks for watching.